हमारी सरकार आएगी तो सीधा सुन लो, 2-3 काम तो मैं आपको यहां से कह देता हूं। मैं झूठे वायदे नहीं करता हूं। मैं आपसे 15 लाख का 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात नहीं बोलूंगा, मगर 2-3 चीजें मैं आपको यहां से कह दूंगा। पहली बात, और मैं जानता हूं यह शहर है, मगर Madhya pradesh में करोड़ों किसान हैं। तो पहली बात, जैसे ही यहां Congress पार्टी की सरकार आएगी, हमारा पहला काम किसान का कर्जा माफ करना होगा। क्यों आप बोलोगे क्यों Rahul gandhi Gwalior में आके पहली बात उसने किसानों की, क्योंकि मैं आपको बताता हूं, क्योंकि अगर यह शहर बना है, अगर ये इमारतें बनी हैं, अगर ये हिंदुस्तान यहां तक पहुंचा है, तो ये काम आपके माता पिता, आपके दादा दादी, नाना नानी ने किया, और वो सब के सब किसान थे। तो अगर ये शहर बना है तो हिंदुस्तान के किसान ने बनाया है, और इस देश को किसान पर कर्ज है। वो खून देता है, अपना पसीना देता है, दिन भर सुबह 4 बजे जगता है, उसको ना पानी मिलता है ना बिजली। तो पहला काम किसान का कर्जा माफ। दूसरा काम युवाओं से मोदी जी ने वायदा किया था 2 करोड़ युवाओं को रोजगार मिलेगा। मैं आपको यह नहीं कहूंगा कि हम 2 करोड़ युवाओं को हर साल रोजगार देंगे, मगर मैं आपको यह बता सकता हूं कि हर 24 घंटे में चाइना की सरकार 50,000 युवाओं को रोजगार देती है, और उसी 24 घंटे में उतना ही बड़ा देश, उतना ही शक्तिमान देश, 24 घंटे में Bjp के टाइम में सिर्फ 450 युवाओं को रोजगार दे पाती है। मेरे आंकड़े नहीं हैं, इनके मंत्री के आंकड़े हैं, लोकसभा में रखा है उसने। रोजगार कैसे आएंगे, रोजगार कहां से आएंगे? सबसे पहले रोजगार कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर, खेती में से आएंगे। कैसे आएंगे? किसान के खेत के पास हमें फूड प्रोसेसिंग प्लांट लगाना है। हर डिस्ट्रिक्ट में फूड प्रोसेसिंग प्लांट लगेगा।
किसान डायरेक्ट अपना पैसा, अपना माल फैक्ट्री में बेचेगा। दूसरी बात, शिवराज चौहान जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने बैंक का लाखों करोड़ रुपया 15-20 लोगों को दिया है। Madhya pradesh में Congress पार्टी की सरकार आएगी तो हम 15-20 लोगों की मदद नहीं करेंगे। हम ये जो यहां पे जो छोटे दुकानदार थे इनकी मदद करेंगे, बैंक के दरवाजे इनके लिए खोलेंगे। हम यहां जो युवा खड़े हैं, जो बिजनेस चालू करना चाहते हैं, जो छोटा सा उद्योग लगाना चाहते हैं, जो चाइना से कंपटीशन करना चाहते हैं, हम उनके लिए बैंक का दरवाजा खोलेंगे। हम आपकी शक्ति का प्रयोग करेंगे। देखिए, मेक इन इंडिया की आप मीटिंग देखिए, मोदी जी ने मेक इन इंडिया की मीटिंग की, उसमें 15-20 लोग दिखाई दिए, उसमें अनिल अंबानी जी भी शामिल थे, नीरव मोदी जी भी शामिल थे। मगर ये लोग मेक इन इंडिया नहीं कर सकते हैं। Make in India Madhya Pradesh का युवा कर सकता है। आप में शक्ति है, आप में समझ है, आप में ज्ञान है। आपके हाथ में जो हथकड़ी लगा रखी है इन लोगों ने, आपको कहते हैं 2 करोड़ युवाओं को रोजगार, और फिर 15 साल में Madhya pradesh में आपको रोजगार नहीं मिला, 4.5 साल में नरेंद्र मोदी जी ने रोजगार नहीं दिया। ये जो हथकड़ियां हैं उनको हम तोड़ने वाले हैं। ये आपको अभी लग रहा है, किसान को लग रहा है, छोटे दुकानदार को लग रहा है कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं। जैसे ही यहां Congress पार्टी की सरकार बनेगी आपको लगेगा हाथ खुल गए। छोटा दुकानदार गब्बर सिंह टैक्स Gst में पता नहीं कितने फॉर्म भरता है, दिन भर लगा रहता है, अकाउंटिंग करता रहता है, 5 अलग अलग तरीके के टैक्स। आज तक हिंदुस्तान के दुकानदारों को नहीं समझ आई गब्बर सिंह टैक्स कैसा है, क्या है, इसमें क्या करना है। तो मेरा तीसरा वायदा आपसे, जैसे ही दिल्ली में Congress पार्टी की सरकार आएगी वैसे ही गब्बर सिंह टैक्स को बदल के हम आपको सच्ची Gst दे डालेंगे। एक टैक्स, कम से कम टैक्स, कम से कम फॉर्म। और जो Gwalior के छोटे दुकानदार हैं, आप अच्छी तरह सुनिए, गब्बर सिंह टैक्स को हम असली Gst में बदल देंगे आपके लिए। हम आपके दिल का दर्द समझते हैं, सुनते हैं और हम आपके साथ खड़े हैं।